दूध पिलाते हो ना जितना आप दो के जी चार के जी अपने पशु को, आप ये समझो उससे ज़्यादा आपका पशु हेल्दी बनेगा और उससे अच्छा तैयार हो, होके दिखाएगा। नमस्कार पशुपालक साथियों, मैं आपका अपना Parveen Foji अपने YouTube channel Parveen Murrah farm पर आपका स्वागत करता हूं भाई। आज की वीडियो अपने फार्म से लेके आए हैं जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण वीडियो है। वीडियो ऐसी है कि छोटे Calf को कैसे तैयार करते हैं, जो पंद्रह दिन से लेकर दो महीने का Calf है उसको कैसे तैयार करना है, उस टॉपिक के ऊपर ये महत्वपूर्ण वीडियो मैं आप लोगों के पास लेके आया हूं। और इसको भाई कैसे अपने पशु को तैयार कर सकते हैं छोटे Calf को, क्योंकि सबसे जो महत्वपूर्ण वीडियो होता है सबसे छोटे Calf को हम कैसे जिंदा रख सकते हैं, कैसे बचाव करना है। तो मेरे जो पशुपालक साथी हैं, आम किसान हैं, वो आज इस वीडियो के द्वारा देख सकते हैं भाई। तो भाई सबसे पहले जो आपने सामान लेना है उसको जो कॉपी में नोट करना चाहे मेरा पशुपालक साथी नोट कर सकता है, क्या क्या आइटम है मैं गिनाऊंगा। और जो अपने चैनल के साथ नए साथी जुड़े हैं वो चैनल को एक बार सब्सक्राइब जरूर कर लेना भाई, और बेल आइकन का बटन दबा लेना ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों तक पहुंचता रहे, क्योंकि ये महत्वपूर्ण वीडियो होती है। किसी आप लोगों को पता होगा तो दूसरे साथी को भी बता सकते हो। देखना भाई, सबसे पहले शहद, हल्दी, सरसों का तेल और गुड़, ये चीजें आपने अपने पशु के लिए देनी है। और कैसे देनी है ये अभी आप तरीका देख सकते हो, क्योंकि सबसे महत्वपूर्ण वीडियो है और काफी खास वीडियो है कि छोटे Calf को भाई हमने बड़े बच्चों को है ना मुंह से तो बोल नहीं सकते, तो उनको कैसे संभाल कर सकते हैं ये देखें भाई। उसकी ग्रोथ भी बढ़ेगी और इस नुक्ते के साथ उसकी इम्यूनिटी पावर भी बढ़ेगी। और कैसे कैसे देना है ये तरीका आप देख सकते हो दोस्तों। सबसे पहले देखें भाई, एक चम्मच शहद लें। ये काफी चीजों में आपको ये जो आपने देखा होगा कई कंपनियों की भाई ऐसी कांच की शीशी में चटनी बनी बनाई आती है छोटे Calf के लिए, वो जब काफी कमजोर हो जाता है पशु उसके लिए डॉक्टर लिखते हैं, वो भी एक इम्यूनिटी बढ़ाने की अच्छी वो है। लेकिन आप अगर घर पे तैयार कर सकते हैं तो उससे बढ़िया कोई है ही नहीं भाई। तो अभी मैं बताऊंगा एक चम्मच शहद। शहद हमारे पुराने टाइम से भी बड़ा ताकतवर चीज है और बड़ी मतलब आप ये समझो भाई हर चीज में काम देता है, शक्तिवर्धक भी काफी है और काफी Strong है। तो इसको अभी सबसे पहले आप ये देखें, एक चम्मच शहद और एक चम्मच हल्दी, ये देखें भाई, नजदीक से भी दिखा सकते हैं भाई।
और ऐसे इसको मिला लेना है भाई अभी। आपने कैसे इसको तैयार करना है, ये आपको अगर आप लगाते रहे ना तो हर चीज में मतलब आपको बता देता हूं, जो मुंह खरिये की भी बीमारी आती है ना, उससे भी आपके पशु को बचा बचाव करता है ये। एक किस्म की आप ये समझो दवाई भी तैयार कर रहे हो और अपने पशु को तैयार करने की भी आप सिखलाई ले रहे हो। इसका एक रोग के लिए फायदा नहीं है, लेकिन मैं एक तैयार करने के लिए बता देता हूं, आपका पशु है ना, आपका कभी बीमार नहीं पड़ेगा और कभी भी पेट में की तकलीफ नहीं बनेगी। अगर आपने रेगुलर इसका प्रयोग किया तो कम से कम पंद्रह बीस दिन लगातार तो जरूर दे, दे सकते हो। उसके बाद बड़ा पशु हो चाहे छोटा पशु हो, गुड़ की डली का अभी मैं तरीका बताऊंगा भाई कैसे देना है। ऐसे छोटा पशु हो तो छोटी डली ले लें और बड़ी है तो बड़ा। इसको देखो भाई, एक इस वीडियो में एक नुक्ता और जोड़ता हूं मैं कि जो पशु दासता है, दास समझ के दशक करता है, उसके कुछ चला जाता है, जैसे लगातार छींक मारना या कैसे आप समझ सकते हो, तो उसमें भी एक अकेली ये चीज बता देता हूं। ये सरसों का तेल है भाई, और इस डली को आप सरसों के तेल में भिगो देना पांच मिनट तक। ये दासने वाले के लिए अगर आप अपने पशु को देते हो तो इस डली को निकालना, अपने पशु को दे देना, दशक बंद हो जाएगी। ये तो एक अलग से फार्मूला है, लेकिन यही इसी में ऐड है। तो आपने ऐसे हल्दी में शहद को मिलाया, पांच मिनट तक इसको सरसों के तेल में भिगो के डुबोया और अपने छोटे का आपको किस तरह से देना है ये ये अभी आप देख सकते हैं। जैसे मेरा अभी बारह दिन का, पंद्रह दिन का जो बच्चा है, मैं उसको कैसे अभी दे सकता हूं, आप देख सकते हैं। ये है, तो आपने ऐसे इसको चटाना है, ये अपने आप चाटता रहेगा। और उंगली से जब आपका ये समझो उसके मुंह में फाले भी हो जाते हैं तो मुंह में रगड़ना है, नहीं तो ऐसे आप डायरेक्ट देते हो उसको स्वाद आता रहेगा और वो खाता रहेगा भाई। हल्दी आपने पता है कि ऐसे ही एंटीबायोटिक होता है, बहुत ही ताकतवर और बहुत ही अच्छी होती है। तो ये सबसे छोटा जो मेरा Calf है उसके लिए मैं तैयार कर रहा हूँ, उसके लिए है अभी। तो ये काफी चीजों में आपका मतलब बचा बचाव करेगा भाई। ये ऐसे अपने पशु को आप दे सकते हो। ये मेल Calf है, हाँ फीमेल, तो किसी की भी उसमें आप कर सकते हो, मेल हो चाहे फीमेल हो। उसके बाद आपने पांच मिनट होने के बाद इस गुड़ की डली को निकालना भाई।
जो सरसों के तेल में हमने गुड़ की डली भिगोई थी, अभी वो तैयार हो चुकी है। तो ये छोटा है इसलिए इसको दबा करके बिल्कुल चूरा बना करके ऐसे पेड़ा बना के बोल दो, तो ऐसे आप अपने पशु को तैयार कर सकते हो। गुड़ और शहद और तेल मिक्स ये चीज़ हो गई, और इसे आप अपने पशु को ऐसे चटाना है, ये समझो। ये जो आप दूध पिलाते हो ना, जितना आप दो के जी चार के जी अपने पशु को, आप ये समझो उससे ज़्यादा आपका पशु हेल्दी बनेगा और उससे अच्छा तैयार हो, होके दिखाएगा। तो दोस्तों मैं एक बार वीडियो में फिर बोलता हूँ, ऐसी ऐसी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर किया करो भाई, और जो साथी अपने चैनल के साथ पहली बार जुड़ा है चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, ताकि ऐसी ऐसी जानकारी वाली वीडियो आप लोगों तक पहुंचती रहेंगी। तो ऐसे आपके बच्चे को ऐसा चाव हो जाएगा, आप ये समझो ऐसे चाव से खाने लग जाएगा, तो आप वो उसका इंतजार कर, करेगा। अब ये पंद्रह दिन की जो मेल Calf है कितने चाव से खा रही है अभी देखो। और आपको है ना अगर पेट के कीड़ों की कोई दवाई भी नहीं दी है तो भी कोई आप ये मत समझना कि भाई दी नहीं तो कोई भी जरूरत नहीं पड़ेगी अगर ये चीज़ों करते रहे तो। तो मेरा दोस्तों मेरा प्रयास ये रहता है मेरे पशुपालक को इस अच्छे से अच्छा ज्ञान हो जाए और एक से बढ़कर एक उसको नॉलेज हो जाए, अपने छोटे Calf से लेके बड़े Calf तक वो तैयार कर सके। तो जय हिंद दोस्तों, वीडियो कैसी लगी कमेंट सेक्शन में बताना और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा भाई शेयर और लाइक करना। जय हिंद, जय भारत।